आमतौर पर हमें यह लगता है कि जब भी हम घर को प्लास्टर करते हैं तो इससे सिर्फ हमारे घर का लुक अच्छा दिखाई देता है, पर क्या आपको पता है आपके घर का प्लास्टर आपके घर का लुक तो निखारता है, पर इसके साथ में आपके घर का प्रोटेक्शन भी करता है और तो और अच्छा प्लास्टर आपके घर की लाइफ भी बढ़ाने में मदद करता है। फिर चाहे वो तेज धूप हो या फिर तेज बरसात हो, इन सभी चीजों से आपके दीवारों का प्रोटेक्शन करने का काम आपका प्लास्टर करता है। आपने ऐसी दीवारें जरूर देखी होंगी जहां पर बाहर की तरफ से प्लास्टर नहीं किया जाता, तो वहां पर कुछ सालों के बाद दीवारों के बीच में जो cement मॉर्टर होता है वो धीरे-धीरे करके निकलने लगता है और ईंटें गलना शुरू हो जाता है। तो इस चीज से बचने के लिए प्लास्टर जरूरी होता है, पर यह प्लास्टर करते समय आपको कुछ चीजों के तरफ ध्यान जरूर देना चाहिए। कुछ गलतियां लोगों से हो जाती है जिसकी वजह से आगे चल के प्लास्टर उखड़ जाता है, कुछ जगह पर क्रैक्स ज्यादा दिखाई देते हैं और कुछ जगह पर सीलिंग का प्लास्टर गिर जाता है। तो वो कौन-कौन सी गलतियां हैं इनके बारे में हम आज के वीडियो में देखेंगे। अब यहाँ पर सबसे पहली गलती हो जाती है जो कि है प्रपोर्शन के रिलेटेड। अब बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये चीज चलती है कि ज्यादा cement अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो हमारा प्लास्टर ज्यादा अच्छा होगा, पर अगर आप प्रमाण से ज्यादा cement का इस्तेमाल करेंगे तो आपके दीवारों पर इस तरह के क्रैक्स आने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो इस चीज का समाधान होता है प्रॉपर प्लास्टर प्रपोर्शन, यानी कि हम जो cement और रेती इस्तेमाल करते हैं इसका एक प्रपोर्शन होता है जो कि वन एस टू फोर या फिर वन एस टू सिक्स होता है। खास करके one S two four ceiling के प्लास्टर के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि एक पार्ट आपको cement लेना है, चार पार्ट आपको सैंड लेनी है। रेगुलर प्लास्टर के लिए आप एक पार्ट cement ले सकते हैं और छह पार्ट आप सैंड ले सकते हो। और हाँ, जब भी आप cement और रेती को मिक्स करेंगे तो वहां पर आपको पानी का ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। जितना ज्यादा पानी आप इस्तेमाल करेंगे उतने ही उस मोर्टार की स्ट्रेंथ कम होती जाएगी। अब अगली गलती के बारे में बात करते हैं। जब भी प्लास्टर के लिए माल बनाया जाता है तो ज्यादा प्रमाण में माल मत बनाइए, जितना जरूरी है उतना ही इस्तेमाल कीजिए। जितना ज्यादा माल आप बना के रखेंगे उसे उतनी ज्यादा देर लगेगी प्लास्टर के लिए इस्तेमाल करने में, तो इसी वजह से उसकी स्ट्रेंथ कम हो सकती है। अब बात करते हैं अगले गलती के बारे में जो कि लोग अक्सर ही नजरअंदाज कर देते हैं। देखिए दोस्तों, चाहे आप कितनी ही अच्छी क्वालिटी की रेती या फिर cement इस्तेमाल कीजिए, पर अगर आप उसे प्रॉपर तरीके से पानी नहीं देंगे तो आगे चल के आपका प्लास्टर कमजोर हो सकता है। तो इसी वजह से प्लास्टर होने के दूसरे दिन बाद आपको सात से लेकर दस दिन तक दो टाइम तक प्लास्टर को पानी देना है। और शुरुआती वक्त में आपका प्लास्टर जो है वो थोड़ा सा गीला होता है, जिस वजह से आपको ज्यादा प्रेशर के साथ पानी नहीं देना है। इससे आपके प्लास्टर की फिनिशिंग खराब हो सकती है। तो इसी वजह से शुरुआती दिनों में हल्के हाथ से आपको पानी मारना है अपने प्लास्टर के ऊपर। अब बात करते हैं अगली गलती के बारे में। जैसा कि आपने देखा होगा, प्लास्टर होने के बाद कुछ महीनों के बाद आपको ये दिखाई देता है कि प्लास्टर के ऊपर एकदम सीधे क्रैक आपको दिखाई देते हैं। खास करके ये क्रैक आपको दीवार और कॉलम इन दोनों का ज्वाइंट जहां पर होता है वहां पर दिखाई देते हैं। अब इसका सबसे मुख्य कारण यह होता है कि जहां पर कॉलम और दीवार इन दोनों का ज्वाइंट होता है, वहां पर चिकन मेश या फिर जिसे मुर्गा जाली भी कहा जाता है या फिर फाइबर मेश, इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है, जिसकी वजह से आगे चल के इन दोनों का जहां पर ज्वाइंट होता है वहां पर आपको क्रैक आसानी के साथ दिखाई देते हैं। यही चीज आपको जहां पर आपके इलेक्ट्रिकल पॉइंट होते हैं वहां पर भी दिखाई देती है। तो इसी वजह से जहां पर आपका कॉलम और दीवार का ज्वाइंट है या फिर आपकी कंसील फिटिंग है जहां पर आपके इलेक्ट्रिकल पाइप गए हैं, वहां पर आपको चिकन मेश या फिर फाइबर मेश का इस्तेमाल करना जरूरी होता है, जिससे कि आगे चल के इस तरह के क्रैक्स न दिखाई दे। अब अगली बारी आ जाती है जो कि है cement की। देखिए दोस्तों, जब भी आपको प्लास्टर के लिए cement का इस्तेमाल करना है तो खास करके आपको तीन महीने से पुराना वाला cement कभी भी इस्तेमाल नहीं करना है। और अगर हम बात करें आपके प्लास्टर के लिए सबसे बढ़िया cement कौन सा है, तो आप अपने प्लास्टर के लिए पीपीसी cement का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके रिजल्ट भी अच्छे होते हैं। जैसा कि हमने पिछले पॉइंट में देखा कि जहां पर आपके कॉलम और दीवार इन दोनों का ज्वाइंट आता है वहां पर खास करके आपको क्रैक दिखाई देता है, जिसके लिए हम चिकन मेश का भी इस्तेमाल करते हैं। पर इसके अलावा लोग यहाँ पर यह गलती कर देते हैं कि जब भी इन दोनों का ज्वाइंट जहां पर आता है वहां पर कॉलम को अच्छे से टकाई यानी कि टाचा नहीं देते हैं। तो ब्रिक वर्क करने से पहले आपको टकाई करना आवश्यक होता है। टकाई करने के बाद आपको उस कॉलम को अच्छे से cement स्लरी देनी है और उसके बाद जाकर आपको वहां पर ब्रिक वर्क स्टार्ट करना है, जिससे कि कॉलम और ब्रिक वर्क इन दोनों के बीच में अच्छी खासी ग्रिप मिल सके। अब बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में जो कि है प्लास्टर की थिकनेस। जहां तक बात आती है दोस्तों प्लास्टर की थिकनेस की, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। आपने अक्सर ही सुना होगा कि जहां पर प्लास्टर किया जाता है तो खास करके कुछ दिनों बाद सीलिंग का प्लास्टर गिर जाता है। इसका कारण यह होता है कि अगर सीलिंग के प्लास्टर की थिकनेस ज्यादा हो जाती है, ऐसे समय में वो प्लास्टर गिर सकता है। तो इससे बचने का क्या उपाय है? तो सीलिंग की प्लास्टर की जो थिकनेस होगी वो आपको 6 से लेके 8 एम एम तक रखनी चाहिए। उससे ज्यादा अगर आपके प्लास्टर की थिकनेस होगी तो प्लास्टर के गिरने के चांसेस ज्यादा होते हैं। और जैसा कि मैंने आपको पहले पॉइंट में भी कहा है, तो इस सीलिंग के प्लास्टर के लिए आपको वन एस टू फोर के प्रपोर्शन का ही इस्तेमाल करना चाहिए। और जहां तक बात आती है दीवारों के प्लास्टर की थिकनेस, तो वो आपको 20 से लेके 25 एम एम से ज्यादा बिल्कुल भी नहीं रखनी है। याद रखिए, जब भी लिमिट से ज्यादा प्लास्टर की थिकनेस हो जाती है तो वो चाहे दीवार को हो या फिर सीलिंग को हो, तो उसके गिरने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो इसीलिए जब भी आप ब्रिक वर्क करें तो आपका brick work proper line level में होना चाहिए। उसमें कम से कम अंडुलेशन होंगे तो वहां पर प्लास्टर की थिकनेस भी कम से कम आएगी। जितनी खराब आपकी दीवार होगी उतनी ज्यादा प्लास्टर की थिकनेस वहां पर बढ़ जाएगी। देखिए दोस्तों, जिस दिन आपको दीवार को प्लास्टर करना होता है तो आपको सूखी दीवार के ऊपर प्लास्टर नहीं करना चाहिए। प्लास्टर के एक दो दिन पहले से ही आपको उस दीवार को हल्का गीला करना शुरू कर देना है। अब यहाँ पर जितना गलत होता है सूखी दीवार के ऊपर प्लास्टर करना, उतना ही गलत हो जाता है अगर आप उस दीवार को ज्यादा गीला कर देते हैं। इसका कारण यह होता है कि अगर प्लास्टर से पहले दीवार ज्यादा गीली है तो वहां पर प्लास्टर का मॉर्टर जल्दी ग्रिप नहीं ले पाता है। इसके लिए मिस्त्री उस मोर्टर में ज्यादा प्रमाण में cement का इस्तेमाल करते हैं। और जब भी मोर्टर में प्रोपोर्शन से ज्यादा cement का इस्तेमाल किया जाता है तो ऐसे प्लास्टर में आगे चल के आपको जरूर क्रैक दिखाई दे सकते हैं। तो इसी वजह से प्लास्टर से पहले आपको दीवार को हल्का गीला करना है। देखिए दोस्तों, जिस तरह से हमने cement की क्वालिटी के बारे में देखा, उसी तरह से प्लास्टर में इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सैंड का। यानी कि जो आपकी सैंड होती है उसमें सिक्स परसेंट से ज्यादा सिल्ट कंटेंट नहीं होना चाहिए। और जहां तक बात आती है कौन सी सैंड आपके प्लास्टर के लिए सबसे बढ़िया है, तो वो डिपेंड करता है कि आपकी रिवर सैंड की अगर क्वालिटी अच्छी है तो डेफिनेटली आप रिवर सैंड की तरफ जा सकते हैं, और अगर आपकी रिवर सैंड की क्वालिटी अच्छी नहीं है तो आप क्रश सैंड की तरफ भी जा सकते हो। देखिए दोस्तों, इन दोनों ही सैंड के अपने अपने फायदे होते हैं। जैसे कि क्रश सैंड में जीरो वेस्टेज होता है, आप डायरेक्टली उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। पर जहां तक बात आती है रिवर सैंड की, तो रिवर सैंड को आपको छानना पड़ता है, जिस वजह से वेस्टेज ज्यादा चला जाता है और अल्टीमेटली प्लास्टर की कॉस्ट भी बढ़ जाती है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में। जैसा कि आपको पता होगा, जब भी आपका प्लास्टर खत्म हो जाता है तो कितने दिन बाद आपको पेंटिंग या फिर पुट्टी का काम शुरू करना चाहिए। तो जब आपका plastering work कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आपका क्यूरिंग वर्क स्टार्ट हो जाता है, जो कि कम से कम सात से लेकर दस दिनों तक चलता है। उसके बाद जाकर चार पांच दिनों तक आपको दीवारों को सूखने का टाइम देना चाहिए। अच्छी तरह से जब आपकी दीवारें सूख जाएंगी उसके बाद जाकर आपको पुट्टी का या फिर पेंट का वर्क स्टार्ट करना चाहिए। यानी कि plastering work खत्म होने के बाद और पेंटिंग वर्क शुरू करने के दरमियान आपको कम से कम चौदह दिनों का गैप जरूर देना चाहिए। और जब भी आप plastering work स्टार्ट करने वाले होते हो उससे पहले आपको आपके इलेक्ट्रिकल पॉइंट या फिर प्लम्बिंग पॉइंट सभी चीजों को एक बार जरूर चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि प्लास्टर होने के बाद अगर आपको कोई चेंजेस करवाने हैं तो आपको वापस से प्लास्टर कट करना पड़ेगा, जिससे कि आपके प्लास्टर की फिनिशिंग भी खराब हो जाएगी। और हाँ, जहां पर आप वॉल टाइल लगाने वाले हैं वहां पर आपको प्लास्टर थोड़ा सा रफ छोड़ना पड़ता है, जैसा कि आप अगले वीडियो में देख रहे हैं। यहाँ पर तार की मदद से प्लास्टर को थोड़ा सा रफ किया गया है। इसका फायदा यह होता है कि जब भी आप टाइलिंग वर्क करते हैं तो टाइल को थोड़ी सी एक्स्ट्रा ग्रिप मिल पाती है। देखिए दोस्तों, अगर आप इन सभी बातों का ध्यान रखोगे तो डेफिनेटली आप अपने घर के लिए एक मजबूत और अच्छे क्वालिटी का प्लास्टर जरूर कर पाओगे। तो अगर आपके कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।